नमस्कार, BCN के दर्शकों का स्वागत है खास मुलाकात पर। उम्र बढ़ती है, अनुभव बढ़ता है। कुछ लोग समझते हैं कि उम्र बढ़ने के साथ में हम बूढ़े होते हैं, लेकिन जो लोग अपने कार्य क्षमता से अपने कार्य क्षेत्र में ऊंचा कदम रखते हैं, ऊंची सोच रखते हैं और सिर्फ सोच नहीं रखते, उस सोच का पीछा करते हैं और कार्य भी करते हैं, तो वो कभी बूढ़े नहीं होते। वो हमेशा सदैव जवान रहते हैं, प्रेरणा देते हैं। सिर्फ प्रेरणा नहीं देते, कुछ ऐसा करते हैं कि समाज का उत्थान हो, युवाओं का उत्थान हो। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं आज हमारे साथ में जो मेहमान है उनकी। हमारे साथ में प्रहलाद जी, जो कि भ्रष्टाचार निरोधक संगठन के राष्ट्रीय संयोजक तो है ही, साथ में परिवार फाउंडेशन के भी वो निर्माता है। साथ ही नरेंद्र मिश्रा जी हैं, जो कि भ्रष्टाचार निरोधक संगठन के जो संचालक हैं। मैं दोनों का यहाँ पर स्वागत करता हूँ। बहुत बहुत स्वागत है सर आप दोनों का आज के हमारे BCN के इस कार्यक्रम में, विशेष पेशकश में। प्रहलाद जी, सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि परिवार फाउंडेशन के द्वारा आप एक सारथी प्रणाली चलाते हैं, क्या उद्देश्य लेकर आपने इसकी शुरुआत की और इसका फायदा क्या है समाज के प्रति?
सर मैं प्रहलाद, 80 year running, 80 year old। मेरे को 61 साल हो गए ट्रांसपोर्ट लाइन में, लॉजिस्टिक लाइन में आए हुए, और सारथी भाइयों से मेरा तब से रिलेशन बना है।
जी,
और आज की युग में जब ये हम अपने तरफ झांक के देखते हैं तो हमारी 30 से 40% गाड़ियां बगैर ड्राइवर के घूम रही हैं, मतलब खड़ी रही हैं, और 40% गाड़ियां अगर ऐसी खड़ी रही हैं और एक तरफ देश में जवानों को काम नहीं है, नौकरी नहीं है और बेरोजगारी की समस्या है।
बेरोजगारी की समस्या से जूझ रहे हैं।
किसान, मेरा आह्वान है किसान भाई अपने बच्चों को, जो बच्चे पढ़ना नहीं चाहते पर काम करना चाहते हैं, उनको वो सारथी बनाए। सारथी का मतलब ड्राइवर बनाए। और आज एक ड्राइवर अगर वो नौकरी करता है तो उसको रफली 25,000 रुपया मिलेगा। अगर वो मालिक कुछ थोड़ा सा अपने घर में समृद्ध है, मोटर मालिक बनना चाहता है तो मिनिमम 50,000 से ऊपर वो कमा सकता है। उसमें मैं उनका सहयोग करना चाहता हूँ। और जो इस ड्राइवर बनना चाहते हैं तो मैं आज ही RTO से मिलकर आया हूँ। मैंने वहां भी अपनी एक प्रतिक्रिया दी है कि आपके सहयोग से हम बहुत ज्यादा तो नहीं, देश की कुछ बेकारी कम कर सकते हैं। और उन्होंने सहयोग देने का बोला है। हमने उनको ये रिक्वेस्ट की है कि जो आदमी सही है, जो मोटर मालिक सही है, जो सारथी भाई सही है और अच्छे मोटर मालिकों की गाड़ी चलाते हैं, उनको वो जो बॉर्डरों पर हरासमेंट होती है उसको रोकने के लिए वो कोशिश करें और दें। और मेरा खास तो किसान भाइयों के लिए आह्वान है वो अपने बच्चों को सारथी बनाएं। उसमें मेरा जहां भी उनको सहयोग चाहिए मैं उनको सहयोग देने के लिए तैयार हूँ। जय हिंद, जय भारत।
तो मैं समझता हूं कि प्रहलाद जी ने जो बात की, जो आवाहन किया है खास करके किसान भाइयों को, जहां देश एक तरफ बेरोजगारी की समस्या से जूझ रहा है, वहां कहीं ना कहीं कुछ हद तक सारथी प्रणाली में अगर अपने बच्चों को वो प्रेरित करे किसान भाई और बाकी सभी, तो मुझे लगता है कि एक बेहतर देश और बेहतर ट्रांसपोर्टेशन के लिए हम आगे कूच कर सकते हैं। नरेंद्र जी, आप कार्यकारी अध्यक्ष हैं महाराष्ट्र प्रदेश के भ्रष्टाचार निरोधक संगठन के। आज आप आरटीओ से मिलने गए, क्या प्रमुख मांगे आपने उनसे की, क्या आपने उनसे गुजारिश की कि क्या बदलाव होना चाहिए?
जी सर, आपने बहुत अच्छा शब्द रखे। हमने ये भ्रष्टाचार निरोधक संगठन का भी हाल में हमने ज्वाइन किया माननीय प्रहलाद जी अग्रवाल के माध्यम से।
जी।
इसके पहले भी आगे भी हमने भाईचारा राजमार्ग परिवहन सेवा के एक संस्थापक अध्यक्ष हूँ और मैं राष्ट्र के हित में पूरे कार्य कर रहे हैं।
जी
जैसा कि हमारे देश के प्रधानमंत्री ने ये आह्वान किए हैं, लाल किले से हर शब्द में बोला जाता है कि भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ना हर नागरिक का फर्ज और कर्तव्य है। हमने 2017 से इसको सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा से हमने कार्य करना चालू किया और हमने ये देख रहा हूँ कि अगर सड़क सुरक्षा के अंदर में सबसे बड़ा घातक कोई बन रहा है तो ये परिवहन माफिया भ्रष्टाचार, जो कि हर जगह गाड़ियों को 15 किलोमीटर 20 किलोमीटर बॉर्डर का नाम इसके नाम से रोका जाता है।
बिल्कुल, और होना भी चाहिए।
तो हमने भ्रष्टाचार निरोधक संगठन का ज्वाइन करके अब महाराष्ट्र प्रदेश का हमने कार्यकारिणी अध्यक्ष के नाते अपना फर्ज और कर्तव्य को देखते हुए हमने 1 तारीख को HEB group को, कलेक्टर साहब को, CP साहब को और RTO प्रमुख को हमने nagpur के अंदर में निवेदन दिया और हमको आज गीते साहब RTO nagpur ग्रामीण और उनको प्रभाव अमरावती का भी, हमने उनसे साथ मीटिंग किया और मीटिंग में हमने उनसे एक ही प्रार्थना किया कि जो परिवहन माफिया के संदर्भ में चेक पोस्टों में गाड़ी वालों को अवैध तरीके से रोका जाता है उनको ना रोका जाए। जो गाड़ी गलत तरीके से चल रही है, जिस गाड़ी में कोई पेपर में प्रॉब्लम है या कोई भी फॉल्ट है, उन गाड़ियों में कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए, राजस्व का नुकसान ना किया जाए, किसी नेता को बदनाम ना किया जाए, पुलिस प्रशासन को बदनाम मत किया जाए, राजस्व का नुकसान ना करते हुए आप अच्छी जो गाड़ी चल रही है उनको चलने दें। सड़क मार्ग से लाखों लोगों का रोजगार जुड़ा हुआ है। भयमुक्त सफर के लिए हम लोगों ने इस विषय में चर्चा आगे और अधिकारियों के साथ में बढ़ाएंगे, अच्छे अच्छे संगठन को साथ में लेके हम चलेंगे और उनसे भी ये प्रार्थना करेंगे। जैसे कि आज हमारे साथ अग्रवाल जी गोपाल फाउंडेशन परिवार में जुड़े हुए हैं, आज इनके पास में कम से कम 300 गाड़ी ऑन रोड पे चल रही हैं, यानी 300 गाड़ी मतलब 3 लाख लोगों को रोजगार दे रहे हैं।
जी
3 लाख सड़क मार्ग से रोजगार पनप रहा है, चाहे पेट्रोल पंप वाला हो, ढाबा वाला हो, पंचर वाला है, टायर वाला है। माने आत्मनिर्भर भारत बनाने में जो आज इनकी भूमिका है और हर मोटर मालिक की भूमिका है, ऐसे लोगों को हम मान सम्मान से देखते हैं और उनके मान सम्मान के लिए, सारथी भाई के मान सम्मान के लिए हम सड़कों पर उतर के कार्य करने का, सरकार के साथ में कंधे से कंधे मिलान का काम करने का हम प्रयास करेंगे।
प्रहलाद जी, जब आपने अपनी बात प्रशासन के सामने रखी तो आपको क्या लगता है, कैसा उनका प्रतिसाद आपके इस उपक्रम के लिए उनके तरफ से मिला?
मैं ऐसा मानता हूँ कि प्रशासन में अच्छे अधिकारी भी हैं, अच्छे लोग भी हैं, वो कुछ करना चाहते हैं, पर जो हमारे जैसे अंग्रेज हमको आजाद करके चले गए और जो बुराइयां हमें डाल गए वो हमारे अच्छे लोग, अच्छे साथी भी छोड़ना नहीं चाहते, क्योंकि वहां आता है पैसे का स्वार्थ, और पैसे का स्वार्थ, पैसे से मेरा ये मानना है कि पैसा बुराइयां लाता है, अच्छाइयां कम लाता है, क्योंकि अगर वो हमें बुराई नहीं भी ला सके तो हमारी आने वाली जनरेशन में वो बुराइयां लाता है।
जी
इसलिए हमको चाहिए कि पैसा जो मान सम्मान से मिले उसी को हमको ग्रहण करना चाहिए। जो गलत रास्ते पैसा आता है उसको हमको ह्यूमन बीइंग, इंसान बन के उससे दूर रहना चाहिए, तभी हमारा परिवार सुखी होगा, घर में सुख शांति होगी, ऐसा मेरा मानना है।
नरेंद्र जी, आप अपने इस संस्था के माध्यम से जहां भ्रष्टाचार को रोकने की बात तो करते ही हैं, लेकिन वहीं आप सड़क सुरक्षा व्यवस्था, सड़क हादसे रोकने की भी बात करते हैं, तो क्या सुझाव आप देना चाहेंगे ऑल ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री को कि किस तरह से हम सड़क हादसों को रोकने के लिए सक्षम हो सकेंगे?
मैं सबसे पहले ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्रीज को, ये जितने ट्रक चालक मालक हमारे सारथी भाई हैं, मैं उनसे एक ही प्रार्थना करना चाहता हूं कि आप स्वयं को बदलें, आप अच्छे ढंग से चलें, आप अपने गाड़ियों में सभी प्रकार के कागजात रखें, अंडर लोड चलें, मोटर एक्ट के नियमों के जो भी कानून है उसको पालन करें। और फिर अगर आपको कोई प्रशासनिक अधिकारी चंद पैसों के लिए आपको रोकता है तो आप भ्रष्टाचार निरोधक संगठन के सदस्य के रूप में हैं अथवा नहीं भी हैं, हमें आकर जानकारी देंगे तो हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे कि सड़क सुरक्षा एक ऐसी सुरक्षा है जो आम नागरिक से जुड़ी हुई है। आज हर नागरिक 95% लोग सड़क मार्ग से आना जाना उनका होता है, चाहे रोजगार हो चाहे आना जाना हो। आज हमारा ड्राइवर का या सारथी भाई का सबसे बड़ा होता है कीमती समय। आज हम कहीं जाते हैं तो हमारे को एक टारगेट हम समय रखते हैं कि 10 मिनट में यहाँ पहुँच रहा हूँ, 4 घंटे पहुँच रहा हूँ या 2 दिन में पहुँच रहा हूँ, जो भी है। अगर हमारे समय को अधिकारी चंद पैसों के लिए रोकते हैं, हमारे समय को बर्बाद करते हैं, तो भ्रष्टाचार के माध्यम से वो हमारा सड़क सुरक्षा में कहीं न कहीं बहुत बड़ी सेंध लगा रहे हैं। तो हम उस सेंध को रोकने के लिए प्रशासन के स्तर तक जाने को तैयार हूँ कि आप इसमें इस तरह से ना करें। और ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्रीज के सभी लोगों से आह्वान करता हूँ कि आप लोग गलत का विरोध करें, जहां गलत हो रहा है, परिवहन माफिया गलत कर रही है, तो आप खुल के सड़कों पर उतरें, अब विरोध करें। जब आप विरोध करेंगे तब सरकार के कानों में कहीं जुड़ेंगे कि हम सरकार के खिलाफ कोई भी कार्य नहीं करते हैं, हम सरकार से कंधों से कंधे मिला के चलने को तैयार हैं। बशर्ते आप मोटर मालिक या ट्रक चालक मालिक जो भी हैं, ये अपने दायरे में रह के अच्छे कार्य करेंगे तो संगठन के लिए तन मन धन से समर्पित सड़कों पर उतर कार्य करेगी, ऐसा मेरा मानना है।
चलते चलते प्रहलाद जी, हम बदलाव की बात कर रहे हैं, एक बेहतर भारत का भविष्य का निर्माण हम चाह रहे हैं। एक राजनीतिक परिप्रेक्ष्य की अगर बात करें तो राजनीतिक हलचलें भी काफी तेज है। ऐसे परिप्रेक्ष्य में आप भारतवर्ष कहिए, महाराष्ट्र कहिए या स्टेट वाइज कहिए, आप आने वाली पीढ़ी को क्या संदेश देना चाहिए कि चाहेंगे कि वो एक अपना सुंदर भविष्य, सुंदर भारत और बेहतर प्रदेश का निर्माण करने के लिए किस तरह से सहयोग दे पाए?
उसमें मैंने अभी पीछे एक चिट्ठी जो जिन स्टेटों में इलेक्शन है उनमें चिट्ठी लिखी थी कि भाई हमारे जब भी ये जीएसटी लगाया गया था तो ये कहा गया था कि जीएसटी में सब चीजें हैं, जैसे कि डीजल, पेट्रोल, ये हर आदमी के काम की चीज है।
जी
तो मैंने उन स्टेटों में जो भी इलेक्शन लड़ रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट की कि आप अपने मैनिफेस्टो में ये डालिए कि डीजल और पेट्रोल पे हम जैसे यहाँ 28% मैक्सिमम जो जीएसटी है वो 28% है, तो वो सिर्फ अपना 14% चढ़ाएगा, कम चढ़ाएगा तो उसकी मेहरबानी, अगर वो कम नहीं चढ़ाएगा तो 14% ही चढ़ाएगा, 20%, 25%, 10%, 50%।
जी,
क्योंकि मैंने उसमें सर्वे किया कि डीजल 80 रुपये मिनिमम 80 रुपये है हमारे हिंदुस्तान में और मैक्सिमम 98 के 99 रुपये है। उसी तरह पेट्रोल 84 रुपये है और मैक्सिमम 110 रुपये है। ऐसा क्यों? पहले हमारे सेंट्रल वाले मोदी जी का कहना है कि मैं तो ठीक कर देता हूं पर सेंट्रल स्टेट वाले नहीं मानते। तो मेरा स्टेट वालों से रिक्वेस्ट है कि आप 14% से ज्यादा चार्ज मत कीजिए। डीजल जो भी है, जो भी मान लो अगर 60 रुपए लीटर है तो उस पर 14% चढ़ा के आप,
जीएसटी के दायरे में आना चाहिए, ऐसा आपका सुझाव
और जीएसटी के दायरे में अगर मान लो सेंट्रल नहीं लाती है, सेंट्रल स्टेट का बहाना लेके कुछ करती है, तो पहले स्टेट को स्टेट सुधरे, उसके बाद।
जी, कहीं ना कहीं से तो इसकी शुरुआत होना चाहिए, स्टेट लेवल से ही सही। चलिए नरेंद्र जी, मैं आपसे पूछना चाहूंगा, आप ट्रांसपोर्ट भाइयों को क्या संदेश देना चाहेंगे आज इस कार्यक्रम के माध्यम से?
हम आज INBCN के चैनल के माध्यम से एक तो सबसे पहले मैं INBCN channel को धन्यवाद देना चाहता हूं जो आपने अपने स्टूडियो हमें बुलाए, मेरे शब्दों को आपने रखे, क्योंकि मैं भ्रष्टाचार के खिलाफ बहुत सख्त कार्रवाई करता हूं।
जी
भ्रष्टाचार के खिलाफ मेरा सबसे बड़ा दुश्मनी है।
हम अपने ट्रांसपोर्ट भाइयों को संदेश ये देना चाहते हैं और ट्रांसपोर्ट जगत से जितने भी लोग जुड़े हैं, आज हमारे प्रधानमंत्री में देश भी मानता है, आपका चैनल भी मानता है कि ट्रांसपोर्ट जगत रीढ़ की हड्डी है।
बिल्कुल है।
आज अगर ड्राइवर 3 घंटे के लिए अपना मोबाइल बंद कर दे, ट्रांसपोर्टर 3 घंटे का अपना मोबाइल बंद कर दे, मोबाइल खाली, तो देश की स्थिति बहुत खराब हो जाएगी, क्योंकि सब पूरा रोड पर निर्भर है। शहर से लेकर गांव तक, गांव से लेकर शहर तक हमारे ड्राइवर ही भाई सामान को आना जाना करते हैं। तो मैं अपने ट्रक इंडस्ट्रीज के ट्रांसपोर्ट से जुड़े लोग को ये संदेश देना चाहता हूं कि आप स्वच्छ भारत स्वच्छ परिवहन में अपना सबसे बड़ा योगदान दें। भ्रष्टाचार मुक्त परिवहन के लिए आप सबसे बड़ा योगदान दें। जहां पे गलत हो रहा है वहां गलत का खुलेआम विरोध करें, आम नागरिक का सहायता लें, प्रशासन की सहायता लें। जो भी आपको टोल फ्री नंबर दिए गए हैं उन सब का आप उपयोग करें। इसके बाद अगर संगठन को आपको आवश्यकता लगती है, संगठन आपके लिए हर कार्य करने को तैयार है, लेकिन आपको कहीं वक्त है बदलाव का, वक्त तो बदलना पड़ेगा, क्योंकि वक्त बदलेंगे नहीं तो पुरानी स्थिति को लेकर नहीं चल सकते, क्योंकि आज टेक्नोलॉजी फास्ट हो गई है। हमको टेक्नोलॉजी में सरकार हमारी बहुत हेल्प कर रही है, हर तरह से हेल्प कर रही है। तो कहीं ना कहीं हमें समाज का भी साथ लेना अति आवश्यक है। हमें स्वच्छता के आधार पर कार्य करना है। हम किसी तरह से गलत कार्य ऐसा ना करें जहां पे हम 100 लोगों का नुकसान कर बैठे। हम वो काम करें जहां पे 1 लाख लोगों को रोजगार दे सकते हैं। ऐसा हम ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्रीज को अपने साथी भाइयों से यही उम्मीद, यही प्रार्थना करना चाहता हूँ। देश की सरकार से, राज्य के मुख्यमंत्रियों से भी ये प्रार्थना करता हूँ कि आप हर तरह से कार्य करें। जैसे हमारे प्रहलाद अग्रवाल जी भी रखे, आपने बताया कि जीएसटी के दायरे में डीजल, पेट्रोल, गैस, ये 3 ऐसी चीजें हैं कि जो आदमी की हर सेकंड हर घंटे काम आती है। आज गैस, डीजल, पेट्रोल सभी लोग यूज कर रहे हैं। अगर इनको सरकार जीएसटी के दायरे में लाती है तो गरीब से गरीब, मजदूर, जवान, किसान, सबका कल्याण होगा। जन कल्याण के लिए मैं तो देश के प्रधानमंत्री को प्रार्थना करता हूं, राज्य के मुख्यमंत्रियों को प्रार्थना करता हूं कि 3 चीज जीएसटी के दायरे में लाए और कम से कम में लाए, जिससे लोगों का भला हो सके।
और कहीं ना कहीं इससे मुझे लगता है कि अर्थव्यवस्था में भी दूरगामी परिणाम भी हो सकते
बहुत अच्छा होगा। अब बहुत अच्छी गति पकड़ेगी हमारा देश। विश्व गुरु सोने की चिड़िया इतना फास्ट बनेगा जैसा आज हमारा देश चंद्रमा पे पहुंच चुका है, आज हमारा देश सूर्य पे पहुंचने वाला है। एक पहुंचने के लिए हमें तो परिवर्तन करना होगा, सरकार को परिवर्तन करनी होगी। सरकार जब परिवर्तन करेगी ऐसे माफिया को रोकेगी। आज परिवहन माफिया, सर आपको बता रहा हूं आपके चैनल के माध्यम से कि विश्व का नंबर 1 परिवहन माफिया है। परिवहन माफिया में इतने लोगों का नुकसान हो रहा है, करोड़ों लोगों का रोजगार जा रहा है, लाखों लोगों का रोज जिंदगी खत्म हो रही है इस माफिया के चलते। रात दिन 24 घंटा वसूली पैसों का खेला है, सिर्फ कैश में पैसे लिए जाते हैं जिसकी कोई कीमत हम नहीं रख सकते कि आज कितना उगाही हुई है। अरबों खरबों करोड़ों रुपए पर डे पैसे उगाहे जा रहे हैं, सड़कों में दौड़ा के, घूम के, चेक पोस्ट के नाम से, इसके नाम से, उसके नाम पे, चेकिंग अभियान के नाम से, पूरे कैश में। तो प्रशासन nagpur शहर आज सेंट्रल पूरे हमारे भारत का सेंट्रल nagpur माना जाता है, भारत का सेंट्रल। आज सेंट्रल हमारे केंद्रीय मंत्री जी बैठे हुए हैं, आज देश के भावी प्रधानमंत्री उम्मीदवार बैठे हुए हैं, आज हमारे परिवहन ट्रांसपोर्ट से जगत के सब कुछ वही है नितिन गडकरी साहब। तो मैं तो विशेषकर आपके चैनल के माध्यम से नितिन गडकरी जी से प्रार्थना करना चाहता हूं कि सर आप परिवहन माफियों को एक सेकंड में खत्म कर सकते हैं। सिर्फ एक GR निकाल दीजिए कि जब से GST लग चुकी है, ई-वे बिल बन चुका है, तो चेक पोस्ट की कोई आवश्यकता नहीं है। एक बार पद्धति से किसी भी गाड़ी को चेक कर लिया जाए और उसको आगे जाने दिया जाए, या कंपनी वालों को सूचित कर दिया जाए कि जो गाड़ी में जो इतना माल जाता है, जो गाड़ी में जिस कंडीशन का माल जाता है उस कंडीशन का ही माल लोड करे। तीनों पर जिस दिन कार्रवाई होना चालू हो जाएगी, माल भेजने वाला, माल पाने वाला, माल पहुंचाने वाला, ड्राइवर है वो जो भी है, सब अपने आप सुधर जाएंगे। मैं सरकार से निवेदन करता हूं कि परिवहन माफिया को खत्म करना सरकार के सबसे बड़ी जवाबदारी होनी चाहिए, क्योंकि ये देश का सबसे बड़ा आतंकवादी का रूप ले चुका है।
शायद आपने सही कहा, क्योंकि आप इसके भुक्तभोगी और आपके भाई लोग भी जो होंगे, जो इस व्यवसाय से जुड़े होंगे, वो भी इस दौर से गुजर चुके होंगे। हर डिस्कशन का एक निचोड़ होता है। आज की इस डिस्कशन का निचोड़ अगर मैं समझाने का प्रयास करूं तो शायद इस तरह से है। पहली बात, बदलाव शाश्वत है। बदलाव के साथ अगर हम सब चलेंगे तो हम बेहतर जिंदगी पा सकते हैं, बेहतर देश की प्रगति कर सकते हैं। पहली चीज जो हम यहां से सीख रहे हैं वो ये कि रोजगार के अवसर सारथी के माध्यम से उपलब्ध हैं। हम किसान भाई इसका लाभ ले सकते हैं, बेहतर भविष्य अपने बच्चों का बना सकते हैं। साथ ही एक भ्रष्टाचार मुक्त व्यवस्था के लिए हम सब अग्रसर हो सकते हैं, जिसमें जो यूज कर रहे हैं वो भी हैं और जिनके द्वारा यूज किया जा रहा है ये सारा सिस्टम वो भी इसमें, चाहे प्रशासन हो, ट्रांसपोर्टर हो, हम सब इसमें शामिल हैं। बेहतर देश की प्रगति के लिए बेहतर प्रशासन, बेहतर नागरिक होना, बेहतर सिस्टम का आदर करना, ये हम सबके खून में होना चाहिए। ये बदलाव सच में होना चाहिए। जो प्रयास है, हम कामना करते हैं, INBCN के माध्यम से आपको शुभकामनाएं देते हैं और कोशिश करते हैं कि आने वाले समय हम भ्रष्टाचार मुक्त देश का सपना जरूर पूरा हो पाए। धन्यवाद सर।
धन्यवाद सर।